जय शिराम दोस्तों स्वाकत है आपका अपने चैनल स्टूडेंट पॉइडी में तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे तो हम HPTAT के लिए केमिस्टी का क्रेश कोर्स कर रहे हैं जिसमें हमने 25 डेज में सारे टॉपिक को कम्प्लीट करेंगे और वीडियो के एंड में आपके लिए उस टॉपिक से लेटिब प्रिविएस येर कोईशन और प्रैक्टिस एट वो भी करेंगे और आपको इस वीडियो की PDF हमारे टेलिग्राम चैनल पर बिल्कुल फ्री मिल जाएगी जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो बीना टा जाए ये जनरल और इंटनिक होती गया है ये निया ब्रैक्रिंश इंड्री आफ दी हाइड्रो कार्बन नद इस टैरीवेटिवेटिवेटिव उन्हें क्या बोलते हैं उन्हें हम जाने होते हैं इन्हेंं क्याब होते ऑर गानिक कежде मिस्टिवपो ठीक है दोस्तों तो सबसे पहला और एक question दोस्तों बहुत ज़्यादा important है कि 1828 में Friedel Wohler ने एक पहला और first organic compound discover किया था जिसका नाम है हमारा पास urea urea क्या हमारा पास first organic compound है दोस्तों ठीक और urea का formula क्या होता दोस्तों हमारा पास ns2 c o n h2 ठीक है दोस्तों इसका formula याद रखना ns2 c o ns2 मैंने हाँ पे लिखा भी दोस्तों यह urea का formula यह हमारा first organic compound है ठीक है दोस्तों next बढ़ते हम hybridization of carbon atoms तो दोस्तों अगर हमारा पास किसी carbon के साथ किसी carbon के साथ अगर चार atoms combine मालो CH CH 3A होगे दोस्तों CH होगे तो अगर चार carbon atom किसी carbon के साथ दोस्तों तो उसमें hybridization होगे मारा पास sp3 कौन सी hybridization होगी स्पी 3 hybridization होगी और यह connection क्या दोस्तों का alkane alkane होती उसमें कानसी hybridization होती दोस्तों की सिंगल तो उसमें hybridization कौन से होगी मार पास SP3 hybridization होगी next है मार पास अगर किसी carbon के साथ three atoms present है मतलब सिर्फ तीन ही carbon present है मतलब 1H दूसरा AH तीसरा AH और साथ में दोस्तो example दे देता हूँ मैं आपको double bond CH दूसरा तो एक carbon के किने bond होगे एक दो तीन चाहर तो दोस्तो इस carbon के साथ सिर्फ three नहीं atom present है अगर तीन atom present हो तो और साथ में उसके hybridization क्या होगी दोस्तो SP2 hybridization होगी SP2 hybridization होगी साथ में क्या होगा दोस्तो कौन इसका example क्या है दोस्तो L15 मतलब जहां भी double bond आ जाएगा उसमें hybridization कौन से होगी दोस्तो SP2 hybridization होगी कौन से hybridization होगी double bond में SP2 hybridization होगी और जहां triple bond आ जाएगा जाएगा जैसे CH triple bond CH ठीके दोस्तो तो यहां पर क्या होगा यहां पर कौन से bonding होगी किस दोस्तो SP hybridization होगी SP hybridization का मतलब जहांगे क्या होगी क्या होगे तो यहां पर triple bond आ ख owners को क्या आप Sorry कि था हुगे तो यह याद रखनांगी triple bond होगा तो SP hybridization होगी double bond होगा तो SP2 hybridization होग slopes सिंगल बाउन ओगा तो कौन से hybridization होगी SP3 hybridization होगी दोस्तों इससे question बढ़ना था दोस्तो HPTAT में भी तो यह बहुत जादा important रहने वाला है तो मैं यहाप important बिलिगे देता हूँ और इसकी PDF अगर आपको चाहिए तो हमारे टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी next मारे पास electro negativity क्या होती है electro negativity किसकी जाद होती दोस्तों यह allocation भी आया था तो मैंने इसको यहीं पर cover कर लिया था electro negativity क्या होती दोस्तों जिसमें S character जाद होता है ठीक है तो SP hybridization में S character हमेशा जाद होता हुसके बाद SP2 में दोस्तों सबसे कम S character किसमें तो SP3 hybridization होगा SP में दोखो दोस्तों अगर हम इसको divide करेंगा 100% से 50S percent होगा 50P percent होगा तब यह 100% होगा यहां पर दोस्तों क्या होगा इसको अगर divide करेंगे तो 33% S होगा और हमारे पास 67% क्या होगा दोस्तों पी होगा वैसे यहां पर 25% S होगा और हमारे पास 75% क्या होता दोस्तों P3 होता है इसरे सबसे जादा सबसे जादा S character होता हुसकी इलेक्ट्र नेगिटिविटी हमेशा दोस्तों सबसे जादा होती है 50% इसमें 33% ता इसमें 35% ता क्रेक्षब्ण भी दोस्तों कि हमेशा याद रखना यह कुरूंट आ जाता है एक और बात याद रखना जहां एक और बात मत्रूंट की ऐलेक्टो नेगिटिवीटी ऊगए सब से कम होगी ठीक है उसके बाद सबसे-जयाद uma इंकितिव अभी बताया था हमको, अगर सिंगल डबल ट्रिपल में पुछाओका तो ट्रिपल बॉंड की सबसे जादा क्या होगी, लेक्टो नेगिटिविटी होगी, फिर डबल बॉंड की होगी और फिर सिंगल बॉंड की होगी दोस्तों, यह याद रखना बहुत जादा इंपोर्टे सिगमा बाउनिक होती है जैसे P economies और पॉंम पाइंट होती होती है, मतलब यह हैं से यहां यहां से और एक यहां से और जाता है तो इसलिए क्या होते रोटेट नहीं होते पाइडर होते हमार पास डबल और रिपलवन जो हो भी रिफल जहां प्रिजेंट होते गहां क्या होते पाइड-पाइब मुत है तो सबसे पहले हम बताएंगे इसकी hybridization क्या है दोस्तों तो hybridization क्या बदायत मैंने कि जिस carbon के साथ 3 atom लगे हो ठीके दोस्तों तो एक यहां लगा है दूसरा carbon इस carbon दूसरा यहां लगा है तीसरा यहां लगा है ठीके दोस्तों इस carbonके साथ, इस carbon के साथ 3 लगए, एक यहान लगा, दूसरा यहान लगा, तीसरा का, तो hybridization कौनसी होती है, carbon साथ 3 atom लग यह कोंसी होती है, तो हम बताएंगे दोस्तों यहाँ पर कि is Benjamin денег में कितने सिग्मा band वो यहां पर कंट करें कितने के बंडे एक बंड सिंगल एंक सिंगल एंगे और यह चोथे रॉप से खेंज लिए गटिफट एंसे की दिछ gen उका यह साथिश कितने पढ़ेशnd कही होगी सिगमा ना कीटने इसमें 12 pai पाइबर गॉंट कितने इसमें 3 तो इसलिए यह बहुत ज्याधा Remote Δोस्तों बढ़ते हम difficil को सभ्क्रेशण की तरफ लेंगे यह आपको लर्न करनेमे किकिती चैपको dass है लोस्ते है फोमरा पास सबसे पहले हमारा पास ऐलगलालाइड क्या होता है कि किसी मीथाइल प्रूप तो फैले पहले आपको प Draguna था मेठाएल क्या होता है है यःधार teloffer जाथा यह ter 12 इसकी जगह कोई कुछ भी लग जाता माल लो तो इसकी हम क्या मिठाइक बन हम CH3 को किस से डिनोड करते हैं हम R से डिनोड करते हैं वैसी C2H6 होता है दोस्तों अगर इसका एक catch gap हो जाए तो क्या बनेगा C2H5 हो जाएगा तो एक इथाइल ग्रूप हो जाएगा C2H6 क्या होता है एथेन होता है अगर एक catch gap हो जाएगे तो इसको क्या बोलेंगे इथाइल बोलेंगे, तो C2H5 क्या हो जाएगा हमार service इथाइल हो जाएगा तो इसको भी हम क्या बोलते हैं, दोस्तो र से डिनोट करते हैं। क्यों किसक्ता ह क्यों सुब्सक्ति डिनोट अवितर हम R करके क्यों सुब्सक्ति Canada'sTrust ऐसे जब भी कुछ भी हो तो उसको कौन सा ग्रूप बोलते हैं हम L-Chylide बोलते हैं उसका functional group क्या होता है दोस्तो X होता है उसको किसे denote करते हैं हम X से denote करते हैं next मेरा पास alcohol जब भी हम R group के साथ किसी भी R group के साथ क्या लग जाए O H लग जाए दोस्तो मैं R ही लिखूँगा R का मतलब हो गए यहां पर CS3 भी हो सकता है C2H5 भी हो सकता है दोस्तो ठीक है C3H7 भी हो सकता है ठीक है तो यह R group को हमें मैं क्या इसको R से ही donate करूँगा जब भी O H group लग जाए तो क्या बोलेंगे Amines क्या होगा कि CS3 के साथ क्या होगा NS2 होगा या कई जगा R NS2 भी होगा लिखा दोस्तो तो यह कौन सा group है हमार पास Amines group है दोस्तो यह तो आपको याद करने ही पढ़ेंगे next हमार पास LD हाइड LD हाइड ग्रूप कौन सा था दोस्तो अब किसी R group के साथ CHO लग जाए कई जगा CHO लिखा ओगा दोस्तो तो कई जगा इसी को क्या लिखा रिकांगा C double bond X क्या लिखा रिकांगा दोस्तो क्या हमार पास LD हाइड ही group है छीक के दोस्तो यह वी हमार पास कौन सा ग्रूप है LD ही रिके या R, C, O, जहां भी C, O, ग्रूप कौन सो होता है दोस्तो, LD हाइड होता है तो इसको कई जगा C, Double, Bond, O H करके भी लिखते हैं तो LD हाइड ग्रूप कौन सो होता है दोस्तो, C, O, LD हाइड ग्रूप है Next हमार पास Ketones Group Ketones Group क्या होगा? 2R के बीच क्या होगा C, Double, Bond, O होगा क्या होगा दोस्तो, C, Double, Bond, O होगा किसी 2R के बीच किसी 2R के बीच क्या होगा दोस्तो C, Double, Bond, O होगा उसे हम क्या बोलेंगे? Ketones बोलेंगे कौन सा ग्रूप लगा होगा दोस्तो Ketones Group होगा C, Double, Bond, O, आला कौन सा ग्रूप है तो इसको हम कई जगा इकठा भी लिखे देते हैं तो इसको लिखे देते हैं हम C O H ठीक है दोस्तो क्योंकि कीतने O are? 2 O are और सास मां की एक H. एक C है तो C O O H कौन सा ग्रूप है दोस्तो कारbokaoxylic group है कारbokaoxylic acid भी इसको हम बोलते हैं retro देवर and oh जैसे हैं पर इस अतीब हुते दोस्तों इस में क्या ओता है में पारा पास ऑ रधा test ने गर्पास अन्य थोस्तों सात्र में क्या होगा इसमें करी और और यह कौंसा γец ecte group होगा नेक्स्ट मार पास Acid Halide Acid Halide कैसे होते है दोस्तो जैसे किसी R के साथ C double bond O साथ में OH लग जाता है तो क्या बन जाता है दोस्तो Carbox लिग बन जाता है पर जब इसके साथ कोई Alkyl Halide लगेगा Halide होता है मतलब दोस्तो Halogen लगा होगा Halogen कौन साथ होता है अगला फिर से amides Amides क्या होगा साथ में जो लगा ओका NH2 ठीक है दोस्तो तो यह कौन सा ग्रूप होगा आमाईड ग्रूप ओर देखो दोस्तो इन सब में C double bond O कह है dostो कॉमान है इन सब में C double bond O कह है कॉमान है सीड़वल बॉन को हम कौन सा ग्रूप भी बोलते हैं दोस्तों कार्बोनाइल ग्रूप भी बोलते हैं कार्बोनाइल ग्रूप भी बोलते हैं तो याद रखना कार्बोनाइल अगर एक्जाम्पल में आ गया कार्बोनाइल कंपाउंड कौन कौन से होते हैं तो अल्डी हाइड में कार्बोनाइल किटोन में सब में कौन सा ग्रूप पर कार्बोनाइल ग्रूप कॉमन होता है अगर होगा तो हमारे पास किटो ने होगा तो कार्बोक्स लिक से अगला यह बहुत जादा इंपॉर्टेंट है दोस्तो इससे भी लगभग चार या पांच बार रिपीट हो चुका है को इसको द्यान से जमना हो मोलोगो सीरीज किसको बोलते हैं तो हो मोलोगो सीरीज हो हमारे पास की सीमिलर कंपाउंड होता है विंग सेम फंक्शनल ग्रूप फंक्शनल ग्रूप क्या होगा सेम फंक्शनल ग्रूप होगा और सीमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज होती है तो इसको हम एक्जांपल के साथ समझते एक्जांपल के साथ क्या हो लोगों सीरीज क्या हो लग गया ठीक है दोस्तो तो Eggs it gonna अगला यह दोस्तो ह्ीट्य होता है इसका Romans a फाई नट यह तो सबस्क्राइब क्या यह दोस्तो एक हट जाए나 सांथ में घ्र लग जाएगा वे लग जैँगा लेंगा भूल देंगे मिधन्ओम यह धिन्य homologous series क्योंकि इनका function group क्या है सेम सबका बस सीरी अगे carbon carbon atom और hydrogen atom क्या और बढ़ते जा रहे तो ऐसे को क्या बोलते हैं homologous series बोलते हैं तो दोस्तों 2023 में medical वालों को question आया था 2023 में medical वालों को question आया था ध्यान से पढ़ना इस question को कि the molecules the molecules weight difference between two consecutive homologous member is कि हमार को molecular weight निकालना है molecular weight निकालना है उनका difference निकालना है किसी दो consecutive consecutive क्या हो तो दोस्तों एक साथ होने वाली homologous member का तो दोस्तों इसका question ध्यान समझना है कि हमार को एक साथ कोई homologous series ले नहीं तो जैसे methane वाली CDS दिमारा है मिठेन को क्या लिखते हैं CH4 तो अगली कौन सी आजागी दोस्तों निदोनोंग दोस्तों क्या बोला है difference बोला है इन दोनों का difference कितना है तो अगर हम क्या क्कूध मbourneस करेंग है एक c को दोसे 1- करेंग तो क्या देगा Cayч starting H6 से H4 को माइनिस करेंगे तो H कितने हैंगे दोस्तों 2 आ जाएंगे तो उनका डिफ्रेंस कितना जाएगा CH2 आ जाएगा उनका दोस्तों क्या निकाला हमार को molecular weight बोला है तो molecular weight carbon का कितना होता है 12 hydrogen का एक होता है तो कितने है और 2 compound है तो 2 हो जाएंगे तो 12 प्लस 2 कितना हो जाएगा दोस्तों 14 हो जाएगा इसका answer होने वाला हमर पास 14 यह बहुत जादा important question है तो इसको देख लेना 14 देख लेना दोस्तों यह हमर पर 2023 इस medical test में आया हुआ question है तो मैंने यहीं पर करवा दिया दोस्तों आपको तो homologo series हमेशा याद रखना जो एक किसी जिसमें functional group same हो और जो continue चलती रहती series जैसे यहां पर एक और example दे रखा मैंने ethanoic acid का ठीके दोस्तों तो अगला क्या होगा दोस्तों सी डाव लो एच फाइव लग जाएगा ठीके दोस्तों मिठोए नहीं को सिरीज होती दोस्तों ठीके आई हूप आप सभी को यहां तक समझ आ गया होगा नेक्स्ट हमार पास आईउप एसी नेमिंग यह बहुत जादा हमार पास important है तो आज हम आईप एसी नेमिंग को सिखेंगे कि आईउप एसी नेमिंग कैसे होती है आईउप एसी की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों सबसे पहले आईउप एसी की फुल फॉर्म में हमार पास international union of pure and applied chemistry कब डिसकवर एसी 1979 में डिसकवर की थी आईउप एसी नेमिंग तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे क्या उप एसी नेमिंग हम कैसे करेंगे तो इसका हमने सिंपल सा फॉर्मॉला एक साथ पढ़ेंगे कि सबसे पहले हम आईप एसी सिस्टम में क्या लिखते दोस्तों prefix लिखते सबसे पहल पहले गया लिखेंगे prefix फिर वर्ड रूट फिर suffix prefix होते गया दोस्तों इनको ध्यान से समझ लेना prefix होते जब भी किसी कंपाउंड में हम पस फ्लोरो लगाओ या क्लोरो लगाओ या ब्रोमो लगाओ या आयोडीन लगाओ या CS3 लगाओ मिथाइल ग्रूप बोलते इसको हम इथाईल लगाओ C2H5 लगाओ ये सारे दोस्तों जब भी लगे होंगे उनको क्या बोलेंगे prefix बोलेंगे ठीक है दोस्तों जो functional ग्रूप नहीं होते इस substitute जो functional ग्रूप नहीं है उन्हें हम क्या बोलेंगे दोस्तों prefix बोलेंगे next हमारे पास word root ध्यान से देखना दोस्तों हैं को समज़ लेना वर्ड रूट क्या होगा सबस्थपहले क्या लिख थे हम प्रीफिक्स लिखते थे उस ग रदिखेएंगे दौस्तों हम टृट रूट पिरिफिक्स सबसे पहले क्या लिखा दोस्तों हम ने प्रुट है जो सबसिटूट लग उसके बाद बरीबर wise क्या होते हैं दोस्तों मलठास जितने और सकार्बन एक्टम लगे अगला क्या मैं है ध्यूस्स ठीके दोस्तों क्या होते दो और आगार करते प्रैमिली सफिक्स और सेगेंडी सफीप प्रैमिली सफिक्स में आएका दोस्तों मन पास बाइंड है इसमें सिंगल पॉंड दयए डबल वांड है तो इन टिपल वांड है आई अगर मालो डवल वांड कितने दो डवल वांड है तो उसको लिख कहा लिखेंगे हम डाई इन लिखेंगे ठीक है डाई इन लिखेंगे अगर मालो टीन टीन क्या है डवल वांड है ती एकी कमपाउंड में कितने डवल वांड है तीन है किया याद रसनी और सिंगल Waar रहा किया है प्रिफिक्स में अगे प्रिफिक्स हो गया वर्ड रूट हो गया ऊंदके आगा प्रैमिरी सफिक्स फिर क्या ये दोस्तों 50 सवक्स क्या उते हैं जीला ग्रूप है जो हमारे पास जो ग्रूप लगे होते हैं जो फंक्शनल ग्रूप लगे हैं उसको क्या बोलेंगे हम सेकेंडरी सफिक्स बोलेंगे अब मालो कारबॉक्सली ग्रूप पे लगा है तो कारबॉक्सली ग्रूप का हम लास्ट में क्या लिखेंगे दोस्तो क्या लिखेंगे हम OE क्लिखेंगे यह याद रखना दोस्तो बहुत जादा important है यह ठीक है और इसको याद करना पड़ेगा अगर हमारा पास ester उसको क्या लिखेंगे हम OAT ठीक है दोस्तो अगर amide है तो उसको हम amide ही लिखते हैं ठीक है दोस्तो next हमारा पास nitrile को हम nitrile लिखते aldehyde को क्या लिखेंगे हम दोस्तो AL लिखेंगे aldehyde को क्या लिखेंगे हम AL लिखेंगे किटोन को क्या लिखेंगे दोस्तों हम ओन लिखेंगे क्या लिखेंगे हम किटोन ठीके एलकोल को क्या लिखते हम दोस्तों ओन लिखते हैं यह बहुत जादे इंपोर्टेड एल्डिहाइड को एल और एलकोल को क्या दोस्तों ओल ठीके अमाइन को अमाइन एलकीन को क्या खाता और यह को क्य लिखेंगे इन लिखेंगे टिके दोस्तों आप सब भी को समझ आ गये होंगे कारबॉक्स लिक को औट अमाइड को अमाइड को अमाइड न Alma현 निट्रेल को निट्राईली ऐल टाइड को में एयल तोल दुबारसे स्पीटेयरski को के लिखते हैं हम एज़ों को और स्फित हो अहे ठ लिखते को आइैन हम सबसे पहले IPSC naming करेंगे सबसे पहले हम अब हमारे IPSC naming करेंगे अब दोस्तो एक हमार पास compound मैं नहां पर लिखा हुआ आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा दोस्तो इसमें क्या compound है यहां पर लिख लेता हुआ हम एक बार CH3 CH इसके साथ क्या दोस्तो BR लगा हुआ है साथ में क्या है CH double bond CH उसका दोस्तो यह COOH यह क्या फंक्शन ग्रूप लगा है तो दोस्तो हमेशा numbering सबसे पहले लेखते हैं कार्बन की लॉंगेस्ट तो यह हमार पास क्या है सारी कार्बन की लॉंगेस्ट चेन दोस्तो ठीक है उसका numbering आस देते जहां से दोस्तो फंक्शनल ग्रूप लगा तो CWOH कौन सा फंक्शनल ग्रूप होता है दोस्तो हमने पिछे पढ़ा था CWOH हमार पास कौन सा compound तो अब दोस्तों numbering आस स्टार्ट होती हमरिशा numbering start होती जहां से function group लगा तो यहां फ्री फूर और फाइफ ठीक है दूस्तो तो यह 5 इसकी numbering होगी यहां पर आपको दिखाए होगा मैंने यहां पर numbering वितर रख रक देखो 1 1 2 3 4 और 5 दोस्तो इसका formula रहता है मैं आपका फॉर्मूला बदाया था दोस्तों ये इसका क्या है फॉर्मूला उता है क्या फॉर्मूला उता है दोस्तों इसका प्रिफिक्स वर्ड रूट फिर उसका प्रैमरी सफिक्स उसका सेगेंडरी सफिक्स तो दोस्तों इसमें देखो आप ध्यान से को कहा तो प्रिफिक्स क्या ल पेंट लिखते है तो word root के आगया दोस्तों paint आगया ठीकस ऩा है ऩा हमाँ पास का है primaryaguni जब्ल बाउंड thereby वॉन्ड जो हों और डूबल उसको क्या हो फ्रेमरि उधिक्स बोलेंगे यहां पर double bond किया डोस्तों यहां पर second सेकंड पोजीशनम पर डबबॉाइंड है यहां पर डफैन्ञ तो सेकंड पोजीशनमब क्या हिए डबबॉण। बबॉण। तीसरे सगेंडरी सांफीक्स का ह Musik पौल्ड ने हमाँ पास क्या लगा? न सब्सक्राइब और न's अगरें यह बरको 맞ता है . दो, चौत्य नमर पे prefix तो क्या लिखेंगे, चार, prefix कौन सा दोस्तो, bromo है तो, 4, क्या लिखेंगे दोस्तो, 4 bromo, यह हो गया, next क्या लिखेंगे, दोस्तो, word root, word root क्या है इसमें, pent, word root क्या था carbon, pent, अब इसमें, दोस्तो double bound, भी double bound कौन सी position पे, position ज्रू लिखना दोस्तो, double bound अब दोस्तो अगला क्या है प्रैमिरी सफिक्स भी हो गया डबल बॉंड वाला अगला सेकंडरी सफिक्स क्या होता दोस्तो ओएक कौन सा कारबॉक्स ली ग्रूप पे तो उसका सफिक्स क्या होता दोस्तो ओएक होता तो लास्ट में क्या लिखेंगे ओएक कौन सी पोजिशन पे वन ओएक तो इसको वन ओएक डिखेंगे दोस्तो यह रहा इसका नाम आई ओप आप सभी को समझ आ गया होगा क्या नाम इसका फोर ब्रॉमो पैंट टू इन ओएक एसिट ठीक है दोस्तो आई हो आप सभी को जनरल standard rule तो पहला rule हमार पास longest chain ठीक है दोस्तों पहला rule का सा हमार पास longest chain हमेशा carbon की हम क्या देखेंगे सबसे पहले हम longest chain देखेंगे दोस्तों हमें दो example दे रखें ठीके compound हमार पास क्या CS3 CH CH2 और साथ में क्या है CH3 दोस्तों और साथ में इसके C के साथ क्या है यहां पूपर double bond है दोस्तों CH2 double bond है और इस CH के साथ क्या है दोस्तों CH3 है ठीक है तो हम सबसे पहले क्या देखेंगे दोस्तों carbon की long chain देखेंगे तो एक या तो carbon की long chain ही होगी दोस्तों यह carbon की long chain होगी दोस्तों यह carbon की long chain नहीं होगी दोस्तों क्यूंक्य होगी मैं इसका reason पताता हूं। क्यों कि इसमें दोस्तों हमने double ॐांड को हमेशा क्या करना है include करना है अगर हम यह उली chain लेते हैं दोस्तों हम डबल बॐांड क्या रहा जाता है substitute रहा जातता है. तो दोस्तों दोस्तो यहां पर double bond क्या chain से बहार आ रहा तो ये वाली chain possible नहीं है तो बच्ची कौन सी chain दोस्तो फिर बच्चे के मार पास ये वाली chain तो इस वाली chain को क्या लिखेंगे हम ये वाली chain ठीक है दोस्तो अब ये कार्बन की सबसे लॉंग एस चेन माने जाएगी क्योंकि दोस्तों यह क्यों माने जाएगी क्योंकि इसमें क्या हो रहा दोस्तों डबल बॉंड भी इंकल्यूड हो रहा है क्या हो रहा है डबल बॉंड भी इंकल्यूड हो रहा है तो इसलिए यह वाली चेन कप सबसे लॉंग और थां सेंड़् पोजुशन प्रेकी सेंड़् पोजिशन में सबीची तो सेंड्ब क herumतर सक ही तो क्रोंड पोजिशन प्रेकी जी Coumad कौन सा आता है दोस्तों ई पहले आता है यह और एम में पहले कौन सा आता है यह आता है तो हमेशन लिखेंगे क्या ई पहले लिखेंगे तो दोस्तों अब इसकी नेमिंग करेंगे सबसे पहला रूल क्या था हमार पास प्रीफिक्स सबसे पहले प्रीफिक्स क्या आता है हमार जो substitute लगा होता है तो इसमें 2 substitute लगे एक कौन सा दोस्तों substitute हमरा पास second position पर एक हमरा पास third position पर second position पर कौना दोस्तों ethyl है और third position में कौनad मिथायल इऔर एम में पहले क्या आता हम पास एक हमेशा पहले लिखेंगे तो 2 इथाईल हो गया दोस्तों ठीक है नेक्स्ट हमरेपास क्या है दूसर सबस्यूट कौन से थर्ड पोजिशन पर थर्ड क्या हो का दोस्तों मिथायल तू इथाईल थ्री मिथायल अब उसका चार कारबन है तो इसको क्यालिखेंगा ब्यूट ठीके दोस्तो इसमें डबल बॉंड कौनसी पोजिशन पर वन पोजिशन वट वन इन और सेकुंडरी सफिक्स इसमें दोस्तों कोई functional group नहीं लगा है तो इसका नाम हो जाएगा दोस्तों हमार पास क्या है टू इठाइल, थ्री मिठाइल, ब्यूटीन ठीक है तो यह हमार पास right है यह हमार पास wrong है यह वाली क्यों wrong है क्यों हमने यह वाली carbon chain ली थी और इसमें double bond क्या रायत गया था उपर ही का chain से अलग हो गया था इसलिए हमेशा हमने यह वाला गलत है हमार पास और यह वाला क्या right है यह हमार पास longest chain rule था second rule हमार पास lowest number rule दोस्तों यह भी बहुत जादा important है lowest numbering देनी बश्तों इक हमार पास compound है भी यह वाला तो यहां पर हमने पहले numbering यहास दी one two three four five और six और इस साइड कहां से numbering दी यहा से दी one two three four five और six दोस्तों यहां पर हमने numbering दी तो यह वाली कै गलत है और यह वाली कै सही है ऐसा क्यों दोस्तों यह मैं आपको explain करता हूँ जब हमने यहां से numbering दी यहां से जब हमने numbering दी तो इस substitute को कौन सी numbering आई तीसरी numbering आई और जब हमने यहां से numbering दी दोस्तों तो इस substitute को कौन सी numbering आई चौत्थी numbering आई तो हमेशा substitute को क्या आनी चाहिए 3, 4, 5, 6 तो दोस्ता आयोप आपको यह भी समझ आ गया होगा, next बढ़ते हम next एक और example है, अब यहाँ पे दोस्तो वह यह example ठीक है यह क्या था, पहल तो longest carbon की longest chain लेनी थी, तो यह वाली हमने longest chain ली नहीं, क्यों नहीं ली, क्योंकि यहाँ पे double bond क्या हो रहा था, chain से बाहर आ रहा था, longest chain कौन से होगी दोस्तो, यह वाली हमार पास longest chain होगी, ठीक है दोस्तो अब इसमें numbering देखो दोस्तो, अगर हम numbering यहाँ से करते हैं, 1, 2, 3, 4, तो carbon को कौन से numbering आ रही, इस double bond वाले carbon को कौन से numbering आ रही थी, 4th numbering आ रही थी, ठीक है, और जब हम numbering कहां से करे थे, उपर से करे थे, तो इस carbon को सबसे lowest numbering आ रही थी, 1 numbering आ रही थी, तो हमेंशा double bond को क्या करनी, lowest numbering ही देनी है, तो second rule हमार पास यह था, तो यह correct है, यह क्या हमार पास, wrong है, तो next हमार पास sum rule, यह दोस्तो बहुत ही ज़्यादा important sum rule है, sum rule क्या होता हमार पास, मैं आपको समझा देता हूँ, sum rule क्या है हमार पास, तो sum rule हमार पास क्या, कि एक हमार पास compound है, ठीक है, दोस्तो हमने यह हमार पास क्या, carbon की long gas chain यहां पर दोस्तो same compound ही मैंने लिखका carbon की long gas chain बस numbering का फरक है दोस्तों तो हम ने यहां पर numbering कौन सी की यहां पर numbering की इस side से one two three four five और यहां पर numbering का उसकी one two three four five ठीक है दोस्तों पहले तो आपको यह पता आँना चीए ठीक है तो जब हमने यहां से नंबरींग की, तो सबस्टिटुट की पोजिशन की है यहां पर सबस्टीट पोजिशन की किया है सबस्टिट किस पहेने तो हैं वह वियुक्त है एंगे कर दिया अग्ला सब्सिटूट कितने पर दोस्तों फॉर्थ पोजीशन पने यहां कि तो होति थी कि चॐसर तो प्लस टो बडिया 0 में ऑगाchnR इसलट नाग्र चाहते हैं धुए पर pandemia है खाना यहां rule ही यह बोलता हमारे पास कि जिसको lowest number आ रहा है eight को क्या रहा हमारे पास lowest number आ रहा है तो वो हमेशा numbering सही होगी दोस्तों तो I hope आप सभी को समझा आगा होगा तो इसलिए यह वाला correct है यह वाला क्या हमारे पास wrong है तो दोस्तों इसकी PDF भी हमारे पास आपको आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी मैं दोबारा से आपको एक और फिर से समझा देता हूँ कि यहां पर substitute लगा एक two और fourth पर लगा है यहां पर दोस्तों four और two पर लगा है यह एक ही compound पर हमने numbering पहले ही इस side से की है इधर numbering हमने इस side से की है ठीक है दोस्तों जो हमने इस side से numbering की है तो यहां पर कितना आ गया हमने पर second position किने substitute लगे दो लगे तो हमने two plus two लग दिया और अगला substitute fourth पर लगा तो इंको क्या कर दिया प्लस कर दिया हमने चार चार आटर दो 10 आ गया तो lowest number कौन सा यह वाला lowest है एट वाला lowest है तो यह वाला क्या होगा numbering correct होगी यह वाली क्या होगी गलत होगी तो यह वाली क्या होती दोस्त हमर पस गलत होगी तो बढ़ते हम next rule की तरफ next rule की दोस्त मैं आपको समझा दिया alphabetical order are field first मतलब methyl और अगर ethyle दोनों substitute लगे हो methyl substitute कौन सा आता दो तो CH3 इथाईल क्या हो तामर पास CH2 CH3 या कई जगा है इसको हम C2 H5B भी बोलते हैं तो methyl reple में पहले कौन सा लिकाता आए गा दोस्तो टो इथाईल लिखा जाएगा पहले कौन सा लिखा जाएगा इथा अब जैसे for example यही compound है ठीक है तो यहाँ पे हमने क्या दोस्तो नमरंग की है तो और itu zuasmu tum नवर लगे एक टीन फिर अधर कि लगे दो प्लस फास फटलरे तो पॉंच पन्च प्लस प्लस पांच टीन तेरा us का गzahl दोस्तो दो demokrat चार एक होगी दोस्तो इससे ओगी by उस्को सब्सिट्योट को क्या वने चाहिए लोई सनमी ऐसे दोस्तों तो अब इसमें दोस्तों यहाँ पर कौन सा ग्रूप लगा सी एस ऩो ही यह मैं से उये कौन सा ग्रूप होद utilise हभी गस प्रेंब नो हमें एक है फाली से इस तक महले उस पहले पहले बैसocy just nearly लिखा दाएगा तो इथाईल कौन सी position पर 4th position पर तो 4 क्या लिखा गया इधाईल 4 इधाईल और अगले उसके बाद कौनसा सब से पहले दोस्तों prefix लिखते prefix क्या होते मिफाईल जो substitute लगए तो क्या होते prefix होते अगला दोस्तों क्या है हमार पास मिठायлем कितनें लगे दो लगे दोस्तों में श cater करतेर्थ , यह से मत लिखने ना कि ैधी मिठायलि दोनों पोजिशन लिखने पद ती टू थो दो पोजिशन पर दो लगे तो दो लगे तो ड़ाइ , 24 मिठायलि समझा गई दोस्तों 4 इथायAh tu to dymethyate कितने करबनों दोस्तों में अ क्या हो गाई हम आरे सालिक्स था उसका घउत्ता रच चाहाता दोस्तों वर्ड रूट टाता वर्ड रूट कितने वर पास कितने करभन है चे कारवन है, तो दोस्तो क्या आगा है, हैक्ज आ गया, सब में सिंगल बॉंड ही, तो साथ में क्या आगा, एन, सब में सिंगल बॉंड ही, तो क्या आगा, एन, तो हैक्जे, इसका नाम क्या जागा, 4-Ethyl-22-Dimethyl-Hexane, दोस्तो आपको यह बहुत जादा प्रैक्टिस करने पड़ेंगे ऐसे नहीं एकदम से आपको नहीं आएंगे जब आप इनको प्रैक्टिस करेंगे तो आपको सारे आईउपीसी नेमिंग आराम से आजाएंगे और अगर आपको कोई डाउट होगा तो हमारे कमेंट बॉक्स में आप अपना डाउट लिख लेना हम आपको उसका आंसर जरूर देंगे दोस्तों ठीक है तो बढ़ते हैं में नेक्स्ट डूल की तरफ नेक्स रूल है हमारे पास दोस्तों कि अगर आपके पास further कोई एक compound further कोई उसके आगे क्या एक और chain है एक और branch change ने तो उसका नाम कैसा लिखा जाएगा दोस्तों तो आपको मैं पहले बता दू कि अगर हमारे पास पहले दोस्तों numbering देंगे numbering क्या होती है अगर हम यहां से numbering देंगे तब इसको दोस्तों चौथा number आता है और अगर हम यहां से numbering देंगे तब भी आपको इसको क्यों सा group आएगा substitute को चौथा ही group आएगा तो substitute हमारे पास यह दोस्तों पहले हम substitute को side में लिख लेते C CS3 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 और CS3 हमारे पास क्या है? obesity पहती है तो हम पहले substitute का नाम लिख लेँगे दोस्तों यह हमारे पास carbon की सबसे longest chain लेँगे छेंगे छेंगे तो carbon की सबसे longest chain लिख ली ठीके दोस्तों इसका नाम कैशेंगे है? पहला दूसरा पहली position पहेँगे लगे तो क्या लिखेंगे हम इसको कुल है तो यह दोस्तों कहां पर क्म सी पोजिशन पर का मज़ा तो इसको मनें फूर्थ नाम की लिए ओर्फ पोजिशं क्या लगा दोस्तों broken chain company दोस्तों यहां पह्म है पिर अनल अकी यहां प्त इतने वैसे बहुत ज़्यादा मुश्किल तो आते नहीं पर फिर भी आपको आई पीसी नेमिंग अच्छे से आने चाहिए बढ़ते हम नेक्स नॉमनक्लेचर की तरफ यह दोस्तों और पास अंसैचुरेटिड हाइड्रोकार्बन वाला है तो यह भी क्या हमार पास बहुत ज जैंट हो उन्हें हम क्या बोलते हैं अनसैचुरेटिड कार्बन हाइड्रोकार्बन बोलते हैं तो नेक्स रूल हमार पास दोस्तों इनके लिए अलग रूल होते तो पहला रूल है इनका दोस्तों कि CS3 CS2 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 एक हमार पास कंपाउंड है ठीक है दोस्तों यहां पर लोंगेश चेन कौन सी यह वाली बन रही है इसमें क्या कि हमने सब्सिटूट को भी इंकल्यूड कर दिया तो दोस्तों इसमें लोंगेश चेन कौन सी वाली यह वाली हमेशा क्रेक्ट होगी यह वाली क्यों क्रेक्ट होगी क्यों दोस्तों जो यहां पर सब्सिटूट था यह यहां पर दोस्तों longest chain कौन सी आ जाएगी हमर पास longest chain आ जाएगी यह वाली अब दोस्तों numbering कैसे होगी या तो numbering यहां से होती 1 2 3 4 5 6 या दोस्तों numbering कहां से होगी यहां से होगी 1 2 अब दोस्तों यहां से जब हम numbering करें तो car double bond को सबसे lowest numbering कह रहा है तो numbering कहां से start होगी दोस्तों, यहां से start होगी one two three four five six तो six होगे तो दोस्तों सबसे पहले क्या लिःखना prefix और जो डोस्तों इसमें ये जो चीज बचिकी क्या होजगा हमरे पास prefix कह identical स्देश 3, . 그건 क्या होबता दोस्ता हमरे पास कौण सा prefix है behalf PHX है कौ सा प्रिफिक्स है दोस्तो इस साइल क्या आप तर्फ हमार पास इसा नाम क्या भूचे लिक्शंञा क्या लिखेंगे यह कोежिए अरफ is ए लगेगा क्या नाम क्या लिखेंगे 3 है कि उसके बाद दोस्तो फोंड रूट वर्ड रूट कि तो इसमें शह लिखेंगे है हमंधी इसमें दोस्तो ए नहीं लगेगा एऍन क्यों नहीं लगेगा यहाँ पर कहा एक डबर बाउन पर्जेंट नहीं दोस्तों उनके सिर्फ हमने primary suffix वाले ही general rule पढ़ रहे हैं दोस्तों ठीक है तो इसका नाम क्या जाएगा और पास three ethyl hex one e ना जाएगा तो next बढ़ते हैं unsaturated hydrocarbons हमेशा याद रखना दोस्तों यह next rule भी क्या है यह आपको देखने में बहुत बड़े बड़े लगेंगे पर है बहुत छोटे छोटे दोस्तों एक general term में हमेशा जब भी double bond या triple bond प्रेजेंट होगा दोस्तों जब भी क्या double bond या triple bond प्रेजेंट दोरने मतलब in हमेशा पहले आएगा as compared to ढ़यगे इन हमेशा पहले आए ग्षा यहां पैसा पर कंपाउं है यह वाली यह था पहले रखने दो इसमें क्या होगा दोस्तों पहले हम लिसे कही पांच कार्बन वाला लिखने लिखेंक के और एम्हें हो यह the first पोजिशियुण तो pent for in ठीक है दोस्तो उसके बाद क्या ट्रिपल बॉंड प्रेजेंट है तो क्या लिखेंगे कांसी पोजिशन है वन आई और एक और बात याद रखना दोस्तों यहाँ पर मैं in को in e मत लिखना e क्यों नहीं लिखना क्योंकि दोस्तों जब हम इसके आगे कोई भी word को joint करेंगे तो इसका e क्या हो जाता है cancel हो जाता है तो in को क्या लिखते हैं सिर्फ in ही लिखते हैं अगर यह in तक ही खतम हो जाता दोस्तो तो हमने एन नी पूरा लिखना था पर एन के बाद कर दोस्तो हमारे पास एक और क्या है उन आई नभी है तो इसलिए दोस्तों इसको हम क्या लिखते audit एन ही लिखते है और इसमें कीन थे कार्बन थे पांच कार्बन थे तो वर्ड रूट से शुरू किया हमने कोई प्रफिक्स निथा नहीं इसमें लगा कोई इसमें सब्सिट्यूट नहीं था लगा तो इससे वे वर्ड रूट से स्टार्ट किया तो पैंट ठीक है उसके वहाँ दोस्तों हमेशा किसको प्रेफरेंस मिलती डवल बॉंड हमेशा पहले लिखते है तो डवल बॉंड कौन सी पोजिशन पे बेढ़ा था फूर्थ पोजिशन में तो 4 in उसका रही दोस्तों में ट्रिप्ल बॉंड भी था कौन सी पोजिशन पहा ता one पोजिशन बेऊ था तो one ट्रिपल बॉंड को कह लिखते हम aine लिखते इसका नाम आवा एका पैंट 4 in 1 नेक्स कुईशन भी दोस्तों बहुत जादा इंपॉर्टेंट है ये भी तो ये भी आपको समद ले रहे ना ये बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है ये कन्फियूजन पायदा गरता है इसलिए मैं इसको बार बार इंपॉर्टेंट बोड रहा हूँ कन्फि and triple bond भी तो अब numbering कहां से पढ़ेगी दोस्ति या तो numbering यहां से होगी देखो मैंने ही पहले one two three four five यह numbering दोब्छक से होगी, इस साइड जो मतलब 1 2 3 4 और five तो कौनसी वाली क्रेक्ट है दोस्तों? यह वाली क्रेक्ट है यह वाली क्रेक्ट हो參 결 पे और Double Bond किस पे दोस्तो tada position पो तो 1 प्लॉस 3 कितना आजए है का फॉरर आजए अगर अगर हमने यहान से numbering की जड़ तो इसमें double bond कौन सी उजिशन पे टू पोजिशन पे और wus couple gund कौन सी उजिशन पे फॉर्त पोजिशन मे तो इनको प्लस करके कि ना रहा है 6 रहा है तो हमेशे किसको preference मिलती है lowest को हमेशे preference मिलती है तो 4 वाली numbering क्या होगी तो इसलिए 4 वाली numbering क्या होगी सभी होगी दोस्तो पहली बात यह होगा अब देखो कितने carbon इसमें पाeger carbon इसमें तो उसको मिन'Do क्या लिख्ट लिख्ट ठीक है उसका प्रेफरेंस हमेशा डबल बॉंड हो जब हम लिखेंगे लिखने में हमेशा प्रेफरेंस किसको मिलेंगे डबल बॉंड को मिलेंगे क्यों मिलती दोस्तों इएट की खाता हे हैं यह गाता है हमेशा पहले आता है यह उघाता है हमेशा पहले आता है कि इस से यह historic की का आपके इस से य इ अलफवेटिकली ही पहले आता कि इस से यच इस लिए हम double bond को preference मिल आ हमेशा पहले मिलती है तो यह हो गया दोस्तों तो पैंट व इसका नाम हो गयो साथ हो गया डबल बॉंड कि कौंण सी बॉजीशन में डबल बांड में बाथ लोस्तो टर्ड पॉजीशन पर जब va मिंहीं आए तो दोस्तो यह इसका नाम आ गया PENT 3 IN 1 आई तो यह इसका सही है और यह इसका रोंग है तो इसका अगर हम यहाँ पे नाम लिखा होते हैं तो यहाँ से numbering क्यों थी तो इसका नाम क्या रहना था 5 carbon है PENT ठीक है दोस्तो numbering double bond को पहले मिलती ही तो डबल bond कहा है यहाँ पे 2 तो PENT 2 IN और टिपल bond कहां पे दोस्तो फूर्थ पोजिशन पे तो 4 आई पर यह दोस्तो गलत होगा कई वार option में हम यह वाला भी टिक कर देते तो numbering कहां से पहला होगी दोस्तो numbering हमेशा वहां से पहला होगी जिसके sum rule क्या होगा कम आएगा दोस्तो जिसका sum rule क्या हुआएगा कम आएगा तो इसका sum rule कितना आ रहा था दोस्तो 4 आ रहा था क्योंकि 1 प्लस कितने position पे 3 पे तो 4 आ है इसको में जब हम यहाँ numbering कर दें तो double bond कहां था 2 पे था और यहां पर टेपरवांट किसमें तो फोर्थ पे था जिनको प्लस करके किनारा था शिक्स आ रहा था लोएस को मेशा नमरिंग प्रेफरेंस पहले मिलती है तो आई होप आप सभी को यह वीडियो पसंद आई होगी तो अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जुरूर करें दोस्तो थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो